Welcome to my channel Shikha's kitchen channel में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज एक ऐसी महत्वपूर्ण जड़ी बूटी के बारे में जानकारी शेयर कर रही हूँ दोस्तों, जो कि बरसात के मौसम में चारों ओर अपने आप ही लग जाती है। हमारे देश, भारत देश जड़ी बूटियों का देश है, जहाँ तरह तरह की वनस्पति और जड़ी बूटी पाई जाती है। कुछ पौधों के बारे में हमें जानकारी ज़रूर होना चाहिए। आप देख रहे हैं, एक वनस्पति मेरे घर पर भी लगी हुई है और अपने आप ही ये बारिश के मौसम में मेरे घर पर लग गई है। इसे हम कहते हैं छोटा धतूरा। इसे गोखरू भी कहा जाता है। दोस्तों, बहुत से नाम हैं इसके। इसे शंखाहुली कहते हैं, अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। कई लोग इसे शंकेश्वर कहते हैं। वैसे हमारे यहाँ तो ज़्यादातर छोटा धतूरा ही कहा जाता है और गोखरू कहा जाता है। आपके क्षेत्र में इसे किस नाम से पुकारा जाता है मुझे ज़रूर बताइएगा। आप इसके पत्तों को देखिए, इसके फल को देखिए और इस पौधे को ध्यान से देख लीजिए। तो इसके जो फल है ना दोस्तों, ये देखिए फल लगना स्टार्ट हो रहे हैं। बारिश के मौसम में ये पौधा लगता है और ठंड का मौसम आते आते इसमें कांटे युक्त फल लगने लगते हैं। ये कांटे युक्त फल जो होते हैं दोस्तों, शुरू में तो हरे हरे रंग के रहते हैं, जब ये सूख जाते हैं, पुराने हो जाते हैं, तो यह भूरे रंग के हो जाते हैं। आपको इस कांटे को देखकर याद आ रहा होगा, बचपन में शायद आप लोग इस फल को एक दूसरे बच्चों के ऊपर फेंक कर मारते होंगे, कपड़े पर चिपक जाते थे दोस्तों। हम तो बचपन में ऐसा ही करते थे, क्योंकि दोस्तों इसका मतलब यूज़ किया है मैंने भी बचपन में, स्कूल से आते जाते समय बच्चे मस्ती करते थे, तब ये इसके फलों को कपड़े पे ये चिपका देते थे एक दूसरे बच्चे के। तो शायद आपने भी किया होगा, अगर ऐसा किया है तो कमेंट ज़रूर करिएगा और आपके क्षेत्र में किस नाम से पुकारते हैं ज़रूर बताइएगा। इसके चार से पांच पत्तियों को मैं तोड़ रही हूँ, इसके फलों को दिखा दिया, अब इसकी पत्ती को देख सकते हैं। थोड़ी सी मोटी, थोड़ी सी रोएदार इसकी पत्ती होती है, परंतु बहुत ही ज़्यादा मेडिसिनल प्रॉपर्टी वाला ये पौधा है। छोटा गोखरू, शंखाहुली और छोटा धतूरा कहा जाता है और कई लोग दोस्तों इसे घाघरा भी कहते हैं। अलग-अलग क्षेत्रों में अलग-अलग नाम से पुकारा जाता है। सड़कों के किनारे खाली पड़े हुए मैदानी इलाके में, खेत खलिहान में ये अपने आप वर्षा ऋतु में उग जाता है। इसकी पत्तियां हो, चाहे इसके फल हो दोस्तों, चाहे इसकी जड़ हो, पूरे पंचांग का प्रयोग किया जाता है औषधि बनाने में। औषधि युक्त पौधा है, प्रयोग इसका सावधानी पूर्वक ही करें। बहुत से लोग इसे जहरीला मानते हैं, परंतु यह जहरीला नहीं होता है। औषधि में इसका प्रयोग किया जाता है छोटे गोखरू का। कुछ इस तरह इसके पौधे होते हैं। कुछ पिक्स आपके साथ शेयर कर रही हूँ दोस्तों, आप देख सकते हैं। हरे हरे फल हैं, कांटे युक्त फल हैं, जो कि पकने पर बिल्कुल ही भूरे रंग के हो जाते हैं। तो मेरे घर पर भी ये बारिश के मौसम में लग गया है, तो मैंने सोचा चलिए आपके साथ वीडियो शेयर करती हूँ। और इसकी जो पत्तियाँ होती हैं दोस्तों, इन पत्तियों में एंटी इन्फ्लामेटरी प्रॉपर्टी होती है। इन पत्तियों को पीसकर यदि किसी चर्म रोग में लगाते हैं, दांत, खाज, खुजली या कोई फोड़ा फुंसी है, उसमें भी यदि आप इस पत्तियों का रस लगाते हैं तो फोड़े, फुंसी, दांत, खाज, खुजली, चर्म रोग की परेशानी बिल्कुल ही ठीक हो जाती है।
इसकी पत्तियों को तोड़कर नारियल तेल में या सरसों के तेल में आप पका लें, चाहे तो इसके बीजों को भी डाल दें, ये कांटे वाले जो बीज को भी डाल दें, पत्ते को डाल दें और तेल में पका लें। उसके बाद जब तेल में ये पत्तियाँ पक जाएँ तो छान कर इस तेल से यदि आप अपने बालों की मसाज करेंगे, स्कैल्प की मसाज करेंगे तो बालों का झड़ना रुकेगा। गंजेपन की समस्या को दूर करता है ये कंटक युक्त फल। अभी तो ये हरा है क्योंकि अभी अभी इसमें फल आना स्टार्ट हुए हैं और अभी आप देखिएगा फलों का रंग बदल जाएगा थोड़े दिन में। और आप इस तेल से यदि मालिश करेंगे, इसके पत्ते और इसके फल से बने हुए तेल से मालिश करेंगे तो बॉल्डनेस की परेशानी बिल्कुल ही दूर हो जाएगी। गंजेपन को मिटाने की एक चमत्कारिक जड़ी बूटी है छोटा धतूरा और इसके पत्ते खुरदुरे होते हैं। चार से पाँच फीट के करीब ये पौधा बढ़ता है, ज़्यादा बहुत लंबा नहीं होता है, परंतु बहुत ही ज़्यादा इसके औषधि गुण होते हैं। चाहे इसके पत्तों की बात करें, चाहे इसके फल की बात करें, चाहे इसके बीज की बात करें, चाहे इसकी जड़ की बात करें। ये जहरीला नहीं होता है, परंतु फिर भी प्रयोग सावधानी पूर्वक ही करें। तो कोमल पत्तों को पीस लें, इसका लेप बना लें दोस्तों, और इस लेप को भी यदि आप सिर पर इसका रस भी लगाते हैं तो भी बालों का झड़ना कम होता है। बहुत ही शक्तिशाली व कारगर औषधि है और हम लोग इसे खरपतवार समझकर फेंक देते हैं, हमको लगता है जंगली पौधा फेंक देते हैं, परंतु आपको जानकारी ज़रूर होना चाहिए। एक पावरफुल जड़ी बूटी है जो कि बरसात में अपने आप ही लग जाती है। इंग्लिश में इस छोटे धतूरे को बोला जाता है कॉक लवर। और ये देखिए इस तरह से मैंने कुछ पत्तियों को कूट लिया, चार से पांच पत्तियों को, और इसके लेप को यदि दांत खाज खुजली पर भी लगाएंगे ना, बिल्कुल ही ठीक हो जाता है दोस्तों। इतना बॉल्डनेस की समस्या को दूर करता है इसकी पत्तियों का रस, इसके बीजों का रस। तो बीज भी डाल सकते हैं, पत्ते हैं तो पत्ते डालें। अभी तो बीज बनने स्टार्ट हुए हैं इसलिए मैंने बीजों का प्रयोग कम किया है, इसमें एक ही बीज है। तो आप किसी भी तरह का चर्म रोग होगा बिल्कुल ही ठीक हो जाएगा दोस्तों, इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है। सर दर्द में भी दोस्तों इसके पत्ते को पीस कर इसका पेस्ट लगाने से सर दर्द बिल्कुल ठीक होता है, माथे पर लगा ले बिल्कुल ठीक हो जाता है। बवासीर में भी इसकी पत्तियां बहुत ही फ़ायदेमंद होती हैं दोस्तों। और साथ ही साथ फोड़े फुंसी ठीक करने के साथ ही साथ चेचक में जो दाग पड़ जाते हैं उस दाग को भी मिटाने का काम करती हैं इसकी पत्तियों का रस। इसकी जड़ों का भी बहुत महत्व है दोस्तों। फलों को पीस कर यदि आप चेहरे पर लगाएंगे, इसके कांटे युक्त जो फल है ना, इसको पीस के लगाएंगे ना तो चेहरे के दाग धब्बे, कील मुहासे की समस्या भी दूर होती है। तो अब आप इसे आसानी से पहचान गए होंगे, मैंने इसके पत्ते, इसके फल, इसका पौधा सभी कुछ आपको दिखाया है। तो छोटा धतूरा एक बहुत ही मेडिसिनल प्लांट है दोस्तों, औषधि से भरा हुआ ये पौधा है। तो इन्फॉर्मेशन कैसी लग रही है दोस्तों, वीडियो कैसा लग रहा है, अच्छा लग रहा है तो लाइक ज़रूर करें। तेल कैसे बनाना है, बालों के झड़ने से परेशान हैं, उम्र से पहले ही बाल सफ़ेद हो रहे हैं, बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, तो सरसों का तेल लें या तिल का तेल ले लें। यहाँ पर आज मैंने तिल का तेल लिया है और उसमें इसकी पत्ती और इसके फलों को कूट कर डाल दें। आप चाहें तो इस तेल को थोड़ा गर्म कर लें, अच्छा गैस में स्लो फ्लेम पर पका लें ताकि पत्तियां अच्छी क्रिस्पी हो जाएं, फिर छान लें। इस तेल से, इसकी पत्तियों के तेल से यदि जोड़ों पर मालिश करेंगे, घुटने के दर्द, कमर के दर्द में, तो जोड़ों के दर्द से भी आपको राहत मिलेगी इसके तेल से मसाज करने से। इतना ज़्यादा ये फ़ायदेमंद है दोस्तों। तो ये देखिए मैंने कुछ इसके बीजे डाले हैं, आप चाहें तो इसे कूट कर भी डाल सकते हैं। तो ये बहुत ही बढ़िया एक औषधि है और जोड़ों के दर्द के लिए, बालों के झड़ने से परेशान है तो आप इसका इस्तेमाल ज़रूर करें। एक सप्ताह इस्तेमाल करेंगे ना, आपको लगेगा कि अरे हमारा हेयर फॉल कम हो गया। इतना पावरफुल है इसकी पत्ती और इसके बीज दोस्तों। नारियल तेल के साथ भी आप इसे बना सकते हैं और पुराने से पुराना जो आपका चर्म रोग भी होगा वह भी बिल्कुल ठीक हो जाएगा। एंटीबैक्टीरियल व एंटी फंगल प्रॉपर्टी होती है, इसलिए चेहरे पर लगाने से कील मुहासे की समस्या दूर होती है। इसके अलावा गांव में तो लोग इसकी पत्तियों को सुखाकर रखते हैं दोस्तों, सुखाकर इसका चूर्ण बना लेते हैं। बवासीर की परेशानी में इसके चूर्ण को लेते हैं, ऐसा बोला जाता है। या फिर आप इसका काढ़ा बनाकर भी थोड़ा सा इसका काढ़ा भी ले सकते हैं। स्वाद में ये थोड़ा सा कड़वा होता है, परंतु ये औषधि है, इसलिए लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। तो आपको जानकारी ज़रूर होना चाहिए हमारे आसपास की वनस्पति के बारे में, जड़ी बूटी के बारे में, कि यह कोई जहरीला पौधा नहीं है। ये बहुत ही अच्छी एक जड़ी बूटी है जो कि बहुत।